हलो गाइस इस वीडियो में हम यह सिखेंगे किया से एक box billing CMS इंस्टॉल करेंगे godaddy.com hosting में इसके लिए आपको godaddy.com की hosting चाहेंगी आप जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि मैं sign in कर रहा हूं मेरे पस अलड़ी hosting है आप भी इसमें purchase कर सकते हैं और domain भी buying कर सकते हैं आप से after signing आप देख सकते हैं कि there is a option है कि web hosting तो यहां पर आप इसके web hosting के जो एक account में manage कीजिए जिसमें आपको install करना है box billing billing cms इसमें कुछ ही steps में आपका box billing जो software से वह installed हो जाता है बहुत easy है box billing software से install करना आप देख सकते हैं कि यहां पर कई सारे options आ रहे हैं कि आपको चूज करना पड़ेगा वैप अप्लिकेशन पर आप क्लिक करेंगे और उस बटन पे तो आप यहां पर एक जो बॉक्स बिलिंग का इन्वाइजिंग का software लाइक वैब साइट है cms means वह आप का आइकन यहां पर आएगा तो उसको क्लिक करेंगे तो next step में इसकी information यह पेज़ देगा कि बही जो box billing का कौन सा version है कितने MB की requirement है और क्या इसके future है box billing के 100 features हैं वह मैं आपको थोड़े से बदाजेतान supports, automatic billing, invoicing, product provisions, automatically create hosting account as soon as the payment is received suspend when account becomes overdue, terminate when specified amount of time pass, enable multiple currency, accept one time and recurring payments box billing is a perfect credit to sale, shared and reseller hosting accounts, domains, software license, download products, custom recruit billing products, help decks, knowledge base, news and announcement systems, initiative web 2.0, ajax powers and interface with 100% usability score इसका मतलब यह है कि जो box billing software से basically एक जैसे आप कुछ एक billing के लिए कह सकते हैं या फिर आप जैसे आप कोई business खोलना चाहते हैं like आप reseller बनना चाहते हैं किसी hosting company का तो आप यह जो box billing software है यह website है as a website इसको यूज कर सकते हैं as a free, it is free license version है यह भी एक PHP का CMS है जो आप यूज कर सकते हैं जो in in futures में काम आसकता है तो इसके next step में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक right top में इस इस अप्लिकेशन का बटन है इसको क्लिक कीजिए कि सबसे पहले यहाँ पर आपको शो करेगा कि किस location पर आपको box billing जो software है वो कहां install करना है इसका मतलब यह है कि जो आपको main domain में install करना है या फिर sub domain में install करना है तो यहाँ पर जो जितने भी आपके domains और sub domains जो इस account इस hosting account से mapping हो रखे हैं वो सारे जो domains है वो यहाँ पर show off करेगा तो मेरा main aim domain जो बुडिगे.com है वहाँ पर मैं अपना install करूं मुझे डारेक्ट्मी डारेक्ट्री जो है यह optional जो है नहीं चीए इसलिए मैंने remove कर दिया इसका बाकी चीजे मैंने as it is इसको रखा है ना बाकी चीजे मैं कुछ भी इसमें touch-up नहीं करूंगा जैसे की बर्जन से वह मैं बिल्कुल हाथ नहीं लगाऊंगा जैसे है वैसी रहने दिना इसके बाद आता है कि नेक्स सेटिंग्स में इसमें आप देख सकते हैं कि अड्मिस्ट्रेक्टर इमेल से यहां पर यहां पर वैपसपर डाल दीजिए और यहां पर वैपसाइट जो आप बना रहे हैं माइं वैसिंग वैपसाइट जो टाइटल होगा वैपसाइट का वह यहां पर डाल सकते हैं और इसके नीची आप देख सेता है सबसे बॉटम में जब स्कॉर्ल करेंगे तो एक इंस्टोल का बटन आएगा तो आप जो इस बटन को क्लिक करेंगे तो यह प्रोसेसिंग करेगा कुछ टैम के लिए प्रोसेसिंग करेगा तो इसके बद यह सक्सेस्फुली आपका बॉक्स विलिंग जो वैपसाइट है सीमस है वह आपको इंस्टोल कर देगा आपका गुडिके.com में डोमेन में करेंगे तो इसके बाद में आपन करेंगे तो इसके बाद में आपन करेंगे तो